नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे jharkhand में पंचायत चुनाव की सरगर्मी यहीं से समाप्त हुई। नगर निकाय, नगर परिषद, नगर पंचायत चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग एक्टिव हो चुके हैं। उनका कहना है कि jharkhand जिले में चौदह ऐसे जिले हैं जिन जहां पे नगर निकाय का चुनाव होना है। उनका कार्यकाल 2020 में समाप्त हो चुका है और छः वार्ड क्षेत्र ऐसा है जहां पे प्रथम वार्ड चुनाव होना है। बहरहाल कुछ ज़िले ऐसे भी हैं जहां जिनका कार्यकाल 2023 में समाप्त होगा। निर्वाचन आयोग ने घोषणा भी कर दिया है कि दिसंबर में चुनाव करा लिया जाएगा। तो अब जानते हैं कि जिनका कार्यकाल 2020 में समाप्त हुआ है और जिनका कार्यकाल 2023 में समाप्त होगा, क्या दोनों का चुनाव साथ में होगा या अलग-अलग होगा? बहरहाल ये तो सरकार की बात है, parshad अपने मांग को रखेंगे। अभी हम आए हुए हैं ranchi jila. ranchi jila में WardNo23 है और यहाँ के जो parshad हैं साजदा खातून जी हैं। तो इनसे जानते हैं कि जनता ने जब इनको मौका दिया है, मौका ही नहीं दिया, जब से नगर निगम का गठन हुआ तब से ये लगातार parshad के रूप में काम कर रहे हैं और अपने वार्ड में डेवलपमेंट विकास का काम कर रहे हैं। तो इनसे जानते हैं कि कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना, शौचालय, राशन कार्ड, पेंशन, सड़क, नली, गली, तालाब, पार्क सहित पुल पुलिया, क्या कुछ डेवलपमेंट का काम हुआ है, तमाम बिंदुओं पे मैं इनसे बात करूंगा। इसके अलावा ऐतिहासिक काम कौन सा हुआ है, कोरोना काल में कैसे लोगों को मदद की है और आगे की क्या रणनीति है, इन बिंदुओं पे भी बातचीत होगी और कुछ पॉलिटिकल सवाल जवाब भी किया जाएगा। तो बहरहाल अभी हम आए हुए हैं तो और इनसे जानते हैं कि क्या कुछ इन्होंने विकास का काम किया है। पहले तो आपको Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
हम्म, धन्यवाद आपका भी बहुत बहुत।
ये बताइए कि जनता आपको एक बार नहीं लगातार बार बार मौका दे रही है डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए। चूँकि आप बेहतर काम कर रहे हैं, इसके वजह से जनता भी आपके काम काज से खुश हैं। तो ये बताइए कि क्या कुछ डेवलपमेंट एंड विकास का काम किए हैं?
देखिए, हम लोगों का चुनाव सबसे पहले 2008 में चुनाव हुई है parshad का, उस समय से हम हैं।
हम्म, हम्म,
और जब नगर निगम का चुनाव हो रहा था उससे पहले वार्ड में कुछ भी नहीं था।
हम्म,
हमारा हिंदपीढ़ी क्षेत्र बहुत पिछड़ा था हर मामले में, ना ही यहाँ सड़कें थी, ना नालियाँ सही थी, ना स्ट्रीट लाइट था, ना कोई पानी का व्यवस्था था, ना राशन कार्ड था, ना वृद्धा विधवा पेंशन था।
हम्म, हम्म,
जो भी मूलभूत जो सुविधा मिलनी चाहिए यहाँ की जनता को कुछ भी नहीं मिल रहा था।
हम्म,
मेरे आने से लगभग बहुत सारा काम हुआ है।
हम्म,
जैसे जितने भी कच्ची सड़कें थी, नालियाँ थी, सभी का निर्माण कराया गया है।
हम्म,
पानी का बिल्कुल व्यवस्था था, अभी पानी की बहुत दिक्कत है।
हम्म,
सप्लाई वाटर का यहाँ स्थिति बहुत ही ख़राब है, जिसको फ़िलहाल सुधारा गया सुधारा गया। पानी की समस्या को दूर करने के लिए हमने लगभग 50 मिनी एच वाई डी टी का
हम्म, हम्म,
करवाया, पचास मिनी मिनी एच करवाया, दो एच वाई टी करवाया, जिससे बहुत से अभी लोगों को पानी की समस्या दूर हुई है।
दूर हुई।
जी।
अच्छा ये बताइए कि प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा कितने लोग आवास दिलवाए हैं?
देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हमने लगभग 200 लोगों का आवास योजना का लाभ दिलाया है।
मतलब तीनों टर्म मिला के।
जी हाँ, तीनों टर्म मिला के लगभग 200 लोगों का प्रधानमंत्री आवास का योजना का काम किया।
हम्म। शौचालय कितना बनवाए होंगे?
लगभग 500-600 शौचालय का भी निर्माण करवाया हमने।
पेंशन और राशन कार्ड?
देखिए, राशन कार्ड भी लगभग बारह तेरह सौ से ज़्यादा ही लोगों का वृद्धा विधवा पेंशन बना है।
हम्म, और राशन कार्ड वगैरह?
राशन कार्ड समझिए लगभग छः हज़ार सात हज़ार लोगों का राशन कार्ड बनाया गया है।
तो इसमें ग्रीन कार्ड का भी होगा ना कोई? ग्रीन कार्ड, लाल कार्ड?
जी, ग्रीन कार्ड तो अभी आया है फ़िलहाल।
हम्म।
ग्रीन कार्ड लगभग वही हज़ार पंद्रह सौ ग्रीन कार्ड बना है। उससे पहले जितना भी बना है सब आपका पी एच लाल कार्ड बनाया गया है।
अच्छा ये बताइए कि आपके कार्यकाल में ऐतिहासिक काम कौन सा हुआ?
देखिए, हमारा जो हिंदपीढ़ी स्लम क्षेत्र है, यहाँ पर कुछ भी काम नहीं था।
हम्म।
मेरे आने के बाद यहाँ पर जो भी काम हुआ सब मेरे आने के बाद हुआ। जो भी स्ट्रीट लाइट लगा, अंधेरा ही अंधेरा हर वक्त रहता था। आज हर जगह रोशनी चकाचक रहता हमारे वार्ड में।
हम्म।
पानी की समस्या थी वो भी दूर हुई।
हम्म। हम्म।
लोगों राशन कार्ड का मुंह कितना सालों से, पचास सालों से लगता है राशन कार्ड का मुंह नहीं देखे थे लोग कि राशन कार्ड से अनाज मिलता है, तो वो समस्या हमने दूर किया।
हम्म। हम्म।
घर घर राशन कार्ड का योजना जो है वो दिलाई मैंने।
हम्म।
और इसके साथ ही जो उज्ज्वला योजना है, इसके तहत भी हमने लगभग पंद्रह सौ लोगों का जो गैस चूल्हा और सिलेंडर देने का काम करवाया गया।
हम्म। हम्म।
इसके साथ ही इसके साथ ही जो अभी जो वेंडर, स्ट्रीट वेंडर जो है उनका हमने सर्वे करवाया।
हम्म।
बहुत से लोगों को दस हज़ार का लोन दिलाने का काम की हूँ।
हम्म।
साथ ही फ़िलहाल अभी हम लोग सर्टिफिकेट और आई कार्ड भी दे रही हूँ।
हम्म।
आने वाला दिन में इनको है कि वेंडर मार्केट बनेगा तो दुकान भी दिलाने का काम करूँगी। तो हम लोग जो काम है हमारा वार्ड के अंदर जो काम है, इसके साथ हम लोगों ने रोज़गार पर भी ध्यान दिया है।
हम्म।
जो हमारे गरीब तबके के लोग आते हैं, जो फुटपाथ में काम करते हैं, वो लोग का जो स्तर है आपका, जो आर्थिक स्थिति का जो स्तर ऊपर उठ उठ सके।
हम्म। उठ सके। जी बताइए कि इस वार्ड के डेवलपमेंट को लेकर के कई आ, तरह का है समस्याओं का भी सामना करना पड़ा होगा। आपके नज़र में सबसे जटिल समस्या क्या था और उसको आपने हैंडल कैसे किया?
देखिए, यहाँ पर सबसे बड़ा जटिल समस्या था पानी का।
हम्म।
सप्लाई पानी की स्थिति बहुत यहाँ पे ख़राब है।
हम्म।
इतना बड़ा वार्ड है हिंदपीढ़ी, यहाँ पे तीन वार्ड हुआ करता था, अभी दो वार्ड हो गया।
हम्म। हम्म।
उस समय हम लोगों का जब चुनाव हुआ था पच्चीस छब्बीस सत्ताईस था, उसमें एक जल मीनार है और एक जर्जर जल मीनार है, उससे बहुत कम।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक जल मीनार में इतना आपका लगभग लाखों की आबादी को पानी देना नामुमकिन है और सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है कि हाँ हम व्यवस्था को सही करें। जो आज, जो पहले 20 साल पहले जो आबादी थी, वही स्थिति में जो पाइपलाइन बिछा गया था या जल मीनार 50 साल पहले बनाया गया था, आज के आबादी को देखते हुए कोई पानी का व्यवस्था नहीं किया जा रहा, जल मीनार नहीं बनाया जा रहा और पानी का स्टोर के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, जिससे बहुत मुझे बहुत ही समस्या का सामना करना पड़ा, खास के यहाँ पर सप्लाई पानी के लिए।
हम्म
इसी को देखते हुए हमने सप्लाई पानी की भी स्थिति को सुधार की हूँ, लेकिन फिर भी अभी भी समस्या बाकी है हमारे वार्ड में सप्लाई पानी का।
हम्म बाकी है।
इसी को देखते हुए हमने जो लगभग 50 से 60 मिनी वाई करा के मोटर लगवा के लोगों को पानी देने का व्यवस्था की हूँ।
हम्म हम्म
तो बहुत ही हद तक अभी हमारे वार्ड में पानी की समस्या दूर हुई है और बहुत अभी थोड़ा फ़िलहाल थोड़ा चैन सुकून मिलता ज़रूर है, लेकिन जब मैं चुनाव जीत के आई तो उस समय रात दिन लोग पाँच बजे सुबह में बारह बजे रात को मेरे घर चले आते थे पानी की समस्या को लेकर।
हम्म जी। अच्छा, ये बताइए कि अगर जनता आपको चौथी बार मौका देती है तो आपने क्या सोचा है इस वार्ड के डेवलपमेंट को लिए? आपका ड्रीम प्रोजेक्ट क्या होगा?
देखिए, मेरा एक आने वाला दिन में ड्रीम प्रोजेक्ट होगा कि जो पानी की यहाँ समस्या है सप्लाई वाटर की, तो अभी जल मीनार हमारा बन रहा बकरी बाज़ार में, दो जल मीनार बन रहा, पहले हिंदपीढ़ी में बनने की बात हो रही थी, पास भी हो गया, हम लोग बहुत मेहनत भी किए इसके लिए, जद्दोजहद किए दस साल से कि जल मीनार पूरा हमारा ranchi nagar nigam क्षेत्र में बारह तेरह जल मीनार बनने की बात हुई थी, उसमें हमारा हिंदपीढ़ी भी था, लेकिन कुछ वजह से हिंदपीढ़ी का जल मीनार जो का जो काम चल रहा था वो रुक गया।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अभी बकरी बाज़ार में भी जल मीनार बन रहा, तो एक और एक्स्ट्रा जल मीनार उसमें बनाया जाएगा। आ, मैं चाहूँगी कि उससे हमारे हिंदपीढ़ी को पानी मिले और हमारे वार्ड में जो पानी की समस्या वो दूर हो।
हम्म
मेरा सपना है कि सरकार का भी एक प्रोजेक्ट है कि घर घर पानी दिया जाए, सरकार का भी योजना है कि हर घर को सप्लाई पानी दिया जाए, तो मैं इस योजना को चाहूँगी कि सरकार ज़्यादा से ज़्यादा सफल बनाए।
हम्म हम्म जी। अच्छा, इस वार्ड को मॉडर्न, ऐतिहासिक और आदर्श बनाने के लिए क्या सोच रखा है?
इसमें और एक काम मैं करूँगी कि जो हमारे वार्ड में बहुत सा, अभी नाला रोड की बात लीजिए, नाला रोड हमारा एक मुख्य सड़क, मुख्य नाला है, जो जहाँ पूरे ranchi शहर का पानी हमारे नाला रोड से होकर बहता है। ऐसे पानी का दबाव इतना होता है, बारिश का पानी का बहुत होता है और जो नाले का पानी का दबाव बहुत रहता है, जिसके कारण यहाँ पर आए दिन ओवरफ्लो होता है और बहुत तरह की समस्याएं यहाँ होती हैं।
हम्म
तो मैं चाहूँगी कि आने वाले दिन में अंडरग्राउंड यहाँ नाला बनाया जाए, ताकि गटर सिस्टम बनाया जाए, बड़ों बड़े शहरों में जिस तरह होता है अंडरग्राउंड नाला वो बनाया जाए।
हम्म
मैं यही मेरी डिमांड है, मैं इस पर काम भी करवा रही हूँ।
हम्म
nagar nigam के जितने भी इंजीनियरिंग सेल के लोग थे उनको बुलाकर हमने नापी वगैरह करवा दिया है नाला रोड का।
हम्म
चाहूँगी कि जल्द से जल्द हमारा ये अंडरग्राउंड नाला बन जाए ताकि यहाँ पर ओवरफ्लो की समस्या होती है वो दूर हो जाए।
जी। अच्छा, ये बताइए कि अगर चौथे बार आप वार्ड parshad चयनित हो जाते हैं, जनता आपको सपोर्ट करता है जैसा कि आपने काम किया, तो क्या आप इस बार उपाध्यक्ष के लिए फाइट करेंगे?
देखिए, उपाध्यक्ष के लिए फाइट करें तो वक्त आने पर मैं बात करूंगी, मैं इस पर अभी कुछ बोलना नहीं चाहती हूँ।
हम्म, हम्म।
तो फ़िलहाल जी जी फ़िलहाल जी जी जहाँ तक मैं होता है अपने वार्ड को अगर जीत के मैं आती हूँ फिर चौथी बार तो अपने वार्ड को और बेहतर बनाऊंगी, यहाँ की और भी छोटी मोटी जो समस्याएं हैं उसका और समाधान करूंगी।
चूँकि आप लगातार तीन बार से हैं, आपके पास काम करने का अनुभव है। हम्म, हम्म, हम्म,
जितनी भी सुविधाएं होगी, सरकार की जितनी योजनाएं होंगी, मैं सभी अपने जनता के लिए लाऊंगी और काम करवाऊंगी।
हम्म।
और रही उपाध्यक्ष की बात तो आने वाला दिन में तय किया जाएगा कि क्या करना है मुझे।
मतलब आपके मन में भी है कि अगर जनता और parshad अगर सपोर्ट करे तो निश्चित रूप से फाइट कर सकते हैं।
देखिए, कौन नहीं चाहता है कि हम आगे बढ़े। उपाध्यक्ष क्या, मैं विधायक भी बनना चाहती हूँ।
जी बिल्कुल,
मेरे उपाध्यक्ष से ज़्यादा तो अगर सच पूछिए तो मेरा शौक़ ये है कि मैं विधायक बन के ranchi का सेवा करूँ, मैं विधायक बनना चाहती हूँ।
आप विधायक बनना चाहते हैं।
जी हाँ।
चलिए, तो एक parshad और थे जो मेयर नहीं, उपाध्यक्ष नहीं, विधायक बनना चाहते हैं। आ, इसके अलावा ये बताइए कि jharkhand के पूर्व राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, वो एनडीए के उम्मीदवार बने हैं राष्ट्रपति के लिए, कैसा लग रहा है आपको?
नहीं, अच्छा लग रहा हमारा। पहली बात कि महिला सशक्तिकरण हो रहा, कोई महिला हमारी इस पद के लिए अगर उम्मीदवार बनाया गया तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि एक महिला को उम्मीदवार बनाया गया है और आदिवासी समाज को दिया गया तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इस तरह से सभी समाज को लेकर अगर चला जाए तो हमारा बराबरी सभी को लगेगा कि हमारा देश सभी के लिए सोचता है, सभी का ख्याल किया जाता है, तो सभी के लिए अच्छा होगा।
हम्म, हम्म, हम्म। और खासकर आदिवासी समाज से आते हैं। हम्म, हम्म, जी अच्छा होगा।
जी।
अच्छा, ये बताइए कि जब से jharkhand राज्य का स्थापना हुआ तब से कई मुख्यमंत्री आए और गए, आपके नज़र में बेहतर कौन काम के मामले में?
देखिए, इस पे मैं क्या बोलूँ, तो आम जनता तय करती है क्या है नहीं है। अभी तो फ़िलहाल जो भी मुख्यमंत्री किन्हीं का कार्यकाल कम रहता है, किन्हीं का और भी कुछ प्रॉब्लम होता है, किसी को फंड का रोना रोते हैं, कोई सरकार का रोना रोते हैं कि विपरीत सरकार है।
हम्म, हम्म। कभी डबल इंजन की सरकार की हो जाती है।
हाँ, कभी डबल इंजन की सरकार होती है तो वहाँ पर कुछ और प्रॉब्लम होता है। लेकिन हम लोग का बा हम लोग को तो बहुत इग्नोर, डबल इंजन की भी सरकार की तो हमारे हिंदपीढ़ी को बहुत इग्नोर किया गया।
हम्म, हम्म,
मुझे फोर्टीन फाइनेंस का फंड नहीं दिया गया।
हम्म,
डबल इंजन की भी सरकार में मेरे वार्ड को फोर्टीन फाइनेंस का जो भी फंड आया था, हम हर सब वार्ड में दो तीन योजना दिया गया था, लेकिन हिंदपीढ़ी की इग्नोर किया गया था।
हम्म, हम्म,
तो डबल इंजन की भी सरकार में सभी लोगों को पर ध्यान नहीं दिया जाता है। अब और बहुत सा हमारा सड़क अधूरा रह गया।
हम्म, हम्म,
अब ये सरकार आई तो ये सरकार जब से आई तब से कोरोना, दो साल से कोरोना का मार झेल रहे हैं।
हम्म,
फिफ्टीन फाइनेंस का पैसा अभी सरकार के पास बहुत सारा हम लोग योजना दिए हुए हैं।
हम्म,
सरकार जल्द से जल्द हमारे शहरी क्षेत्र में ध्यान दे। मैं ये आग्रह करूँगी सरकार से कि सब आपके जनता है, सभी हम लोग मेहनत करके वोट देते हैं इसी उम्मीद से कि ताकि हमारे वार्ड में काम हो सके, हम लोगों के लिए काम हो सके, हमारे जनता के लिए काम हो सके, रोज़गार मुहैया हो, विकास हो, स्मार्ट सिटी बने।
हम्म, जी हम्म। हम्म।
स्मार्ट सिटी देखिए, स्मार्ट सिटी तो आप न्यू जगह स्मार्ट ज़मीन, खाली ज़मीन को आप स्मार्ट बिल्डिंग, स्मार्ट सिटी बना सकते हैं, लेकिन बहादुरी उसी पे है कि जब आप पुरा, पुराने शहर को स्मार्ट बनाकर दिखाएं, तो मैं मानूंगी कि जो हमारा ranchi का मुख्य टाउन है, पहले आप उस स्मार्ट सिटी उनको बनाकर दिखाएं, तो मैं, मैं मानूंगी कि हाँ वाकई काम सरकार कर रही, चाहे कोई भी सरकार हो।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ बहुत जगह नालियाँ नहीं है, सड़कें नहीं हैं, कवर्ड नहीं है, पानी का व्यवस्था नहीं है, मुख्य टाउन में रहते हैं, पानी सप्लाई पानी हम लोगों को नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म।
तो इससे बढ़कर दुख की बात क्या है कि राजधानी में है और पीने का पानी नसीब नहीं हो रहा है।
जी।
तो ये बहुत बड़ी दुख की बात है। सरकार पहले जो मौलिक सुविधा है जनता का वो देने की कोशिश करे, मैं यही चाहूँगी सरकार से।
जी। जी।
और जो भी फंड वगैरह है जल्द से जल्द शहरी क्षेत्र को दिया जाए।
जी। अग्निपथ योजना को लेकर क्या सोचते हैं?
देखिए, अग्निपथ योजना तो मैं क्या कहूँगी, देखिए कोई भी, मेरा कहना है कि अगर कोई भी आप किसी को जॉब देते हैं तो चार साल कोई मायने नहीं रखता है कोई भी जॉब में।
हम्म। हम्म।
जब आ, सारे जॉब का रिटायरमेंट साठ साल है, पैंसठ साल जो भी आप रखते हैं सारे चीज़ का, तो वो जो हमारा सेना है, सैनिक है, उसके लिए चार साल का जो समय है तो मुझे कहीं पच नहीं रहा ये चार साल का समय।
हम्म। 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 हम्म।
चार साल तो यूँ ट्रेनिंग करने में, सीखने में लग जाएगा वो लोग।
हम्म।
तो वो लोग क्या करेंगे, एक फौज सेना के रूप में जाएंगे, किस बेचारे लोग इतने अरमान से सेना बनना चाहते हैं, क्यों?
हम्म।
अपने देश का सेवा करने के लिए।
हम्म।
तो उन लोग को कितनों कम कम से कम पंद्रह से बीस साल का समय होना चाहिए मेरे हिसाब से।
हम्म। जी।
मेरे हिसाब से कम से कम सेना के लिए पंद्रह से बीस साल का होना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी
मतलब सरकार को इस पे अ, कुछ विचार करना चाहिए।
विचार बिल्कुल करना चाहिए। चार साल का कोई मायने नहीं रखता है। चार साल का तो जो हमारे सैनिक हैं उनको ट्रेनिंग लेते लेते चार साल बीत जाएगा।
जी।
सरकार इस पे ध्यान दे उन बच्चों के लिए, युवा के लिए, जो जोश व खरोश के साथ अपने देश का, देश के लिए काम करना चाहते हैं, लड़ना चाहते हैं, हिफाजत करना चाहते हैं बाहरी दुश्मनों से।
हम्म।
तो मैं चाहूँगी सरकार इसको टाइम को बढ़ाया जाए और उन लोग को पेंशन का भी व्यवस्था किया जाए।
जी। जी।
सारे लोगों को पेंशन मिलेगा तो हमारे सैनिकों को क्यों नहीं मिलेगा? हमारा M L A, M P भी विधायक को पेंशन मिल सकता है तो हमारे सैनिक को क्यों नहीं मिलेगा? पहले हमारे सैनिक को पेंशन का व्यवस्था किया जाए, तब M L A, M P अपना पेंशन चालू करें।
नहीं, सैनिकों को तो पेंशन की व्यवस्था है। अग्निपथ योजना में जो भी आएंगे उन उन लोगों को पेंशन का व्यवस्था किया जाए।
जी हाँ, अग्निपथ योजना में जो भी आए पेंशन की व्यवस्था उन लोगों को किया जाए और जो टाइम भी बढ़ाया जाए, उम्र सीमा बढ़ाया जाए और जो चार साल का कार्यकाल है, कार्यकाल में भी बढ़ोतरी किया जाए।
उम्र सीमा है उसे बढ़ाया जाए। अच्छा, आप बताइए कि आप तो सभी के बारे में, सैनिकों के बारे में, एमपी एमएलए के बारे में, पार्षदों के बारे में आपने बोला कि भाई मानदेय और पेंशन होना चाहिए। क्या आपने अपने लिए पेंशन की व्यवस्था के लिए आवाज़ उठाया?
देखिए, हम लोग का डबल इंजन की सरकार थी, उस समय भी कुछ नहीं सुना गया।
हम्म,
हम लोग को मात्र सात हज़ार जो भी मानदेय बोले के नाम पे दिया जाता है, सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म,
हम लोग सुबह शाम तक कोई भी सेवा करते हैं जनता के लिए।
हम्म,
एमएलए एमपी अपना बैठ के वहाँ बढ़ोतरी कर देते हैं।
हम्म,
हम लोग का फाइल नगर निगम से जाता है तो डबल इंजन की सरकार हो चाहे कोई सरकार हो, वह फाइल को वापस कर देती है।
हम्म, हम्म,
तो आज के महंगाई के दौर में आप ही बोलिए, सबका अपना है, हर इंसान कोई भी जनप्रतिनिधि है, सेवा हम भी दे रहे हैं, एक एमएलए एमपी भी जनप्रतिनिधि है, तो उन लोग का जो मानदेय डेढ़ लाख क्यों होता है, उन लोग को पेंशन क्यों दिया जाता है, उन लोग को सारी सुविधाएं क्यों दिया जाता है, उन लोग का हेल्थ इंश्योरेंस होता है।
हम्म, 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 हम्म,
हम पार्षदों का क्या है, हम लोग को भी तो जनता चुन के लाई है, हम लोग भी जनप्रतिनिधि है।
हम्म, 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 हम्म,
तो मैं चाहूँगी कि हम लोग जनप्रतिनिधि का भी ख्याल किया जाए, हम लोग का भी मानदेय बढ़ाया जाए, जो भी पेंशन दिया जाए, जो हम लोग का सुविधा है, जो हेल्थ इंश्योरेंस कराया जाए, जो जो सुविधा एमपी एमएलए को दिया मिलता है उसे हम लोग को भी दिया जाए, क्योंकि हम लोग भी जनप्रतिनिधि, हम लोग भी चुन के आए हैं, इस पर सरकार ध्यान दे।
और पेंशन दिया जाए। हम्म, जो सुविधा एमपी एमएलए को मिलता है वो जी हम्म, जी। तो आपने सुना कि जिस तरह से आ, वार्ड parshad हैं साजदा खातून हैं, WardNo23 के हैं ranchi nagar nigam में, कितने जोश खरोश के साथ इन्होंने अपने बातों को बेबाक रखे और हर स्तर पे इन्होंने अपने बात को रखा है, चाहे वार्ड के डेवलपमेंट की बात हो, सरकार से क्या डिमांड है सैनिकों के लिए, और राष्ट्रपति चुनाव को लेकर इन्होंने क्या कुछ कहा। तो आप चलते हैं दूसरे parshad के पास, उनसे जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट विकास का काम किया गया है और राज्य सरकार और केंद्र सरकार से क्या कुछ मांग करते हैं। तमाम बिंदुओं पे मैं उनसे भी बातचीत करता हूं। अपने Web Samachar में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका भी कि आपने हमसे बोलने का मौका दिया, इसके लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद, आपके जो चैनल है उसको भी।
जी जी। तो अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया।